वेल्कम बैक फ्रेंड्स दिस इस करन अफेस फंडा आज मैं आपको एक्सपेक्टेड पैटर्न बताऊंगा अभी पेस क्लर के एक्जामिनेशन में इनेक्वलेटी का क्या था स्टेडमेंड़ा बहाँ पर क्योषट थे और Babs ते और दो कंक्लूजन दी होते हैं C1 और C2 अब इन में चेक करना होता है आपके किभल यही cash बनते हैं only first follows या तो पहला करेगा या तो नहीं नहीं करते हैं तो कहीं पर none follows लिखा होता है या फिर लिखा होता है नाइधर first nor second follows कभी-कभी दोनों follow कर जाते हैं तो बोथ first and second follows start करते हैं पहले questions की और तो अगर यह question दिया है equal to see statement wise kind of questions होते हैं तो सबसे पहला आपको conclusion चेक करना है is greater than f तो देखो a से अगर आप f तक travel करेंगे तो आपको equal मिलेगा फिर less than और equals से मिलेगा और less than मिल जाएगा तो ultimately आप किस direction में जा रहे हैं forward जा रहे हैं तो a से f जाने पर इन तीनों की अगर compression करूंगा तो ultimately result क्या हम लेगा less than मिलेगा लेकिन यहां क्या दिया है greater than तो पहला गलत के से t आपको जाना है तो के से t जाने के लिए मेरे पास तरीका क्या है कि पहले मैं के से c तक आऊ हूं तो के से c तक आप गए तो आपको greater का symbol मिल गया अब आप c से t तक जा रहे हो तो आपको यहां पर देखो opposite symbol मिल है तो यह भी आपका गलत हो गया तो दोनों आपके follow नहीं कर रहे हैं तो यहां पर क्या करोगे none follows या फिर neither first nor second ओके यह approach हम लगाते है second question को सही मिलता हुलता है इसमें कहा गया है r is less than b यह आपको check करना है अब देखो तो r से u एक relation दिया है लेकिन u से लेकर r यहां पर कहीं use नहीं हुआ है तो पहले वाले relation को हम use नहीं करेंगे second में देखो r से u अगर मुझे जाना है तो पहले में क्या करूँगा यहां पर क्या लिखा है B, M, R ठीके, R से लेकर आपको B तक जाना है, तो आप यहां से R से B जा सकते हैं, तो जैसे आप R से B जाएंगे, ग्रेटर का क्या है, आपका लेस्देन हो जाएगा, एक्वल आपका एज़िटेस रहेगा, इन दोनों में जा सकते हैं, तो B से W जाएंगे, तो यह बेकबर जा रहे हैं, तो यह पर सिंबल क्या हो जाएगा, इसका पोजिट मितलब less than, तो less than equals to, यह सिंबल भी लेगा लेकिन, अपने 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 गलत हो जाएगा, तो यहां पर क्या answer होगा, only first follow third question अगर मैं देखता हूँ, इसमें कहा गया है, एक statement दिया है, फिर conclusion है, पहला conclusion कहता है, n is greater than b, greater than or equals to b, यह आपको check करना है, अब देखो, n कहां पर है यह है, और v आपका कहां पर है यह है, तो आप n से b तक जाओगे, तो आपको equal मिला, फिर greater मिल गया, फिर greater equal, तो इन तीनो symbols में है, जब आपको greater और greater equal, और equal मिला है, तो highest precedence तो greater की होती है, तो इस बज़े से यह क्या हो जाएगा, wrong हो जाएगा, false, second अगर मैं check करूँ, o is greater than x, o से x तक, तो देखो, o यह रहा और x यह रहा, o से x तक अगर greater than, आपको check करना है, ठीक है, तो देखो, यहाँ पर greater दि only second follow, okay, next question की अगर मैं बात करूँ, fourth की, तो इसमें कहा गया है, i is greater than g, आपको check करना है, ठीक है, तो देखो, i से मैं b तक जा सकता हूँ, i से पहले मैं e तक जाऊँगा, तो जब आप i से e तक गया, तो आपको less than का symbol मिला, और e से g तक गया, तब भी आपको less than मिला, तो दो greater than j की बात करूँ, e से लेकर, j तक comparison करूँ, तो देखो दोस्तो, e से लेकर आप b तक गया, तो आपको क्या मिला, greater मिलता है, और b से लेकर अगर आप j तक गया, तो आपको less than, less than मिलता है, अगर इन तीनों में compare तो नहीं कर सकते, क्योंकि एक opposite होता है, तो बहीं पर कोई relation नहीं बनता है, तो यह हमारा उस वज़े से गलत हो गया, तो दोनों आपके subject, pedigate भी अलग अलग है, तो क्या बनेगा, none follows या फिर either, neither first, ये neither nor की condition में जाएगी, neither first, nor second, ठीक है, जब आपके subject और pedigate सेम नहीं होगे, तो बहाँ पर either or नहीं बनेगा, तो फिर क्या बनेगा none follows या फिर neither nor, last question के हम पर बात करूँ, तो q is greater than or equal to z, is greater than i, ये statement दिया है, और q से n तक आपको चेक करना है, तो direct q से n तक चेक कर लो, तो q से n अपको क्या मिला पहले symbol, greater or equal, फिर मिलता है greater का symbol, फिर मिलता है greater equal का, तो इन तीनों में is precedence की होती है, बीच वाले की होती है, य ये आपको follow करता हैगा, और q equal to n तो ये तो कभी follow नहीं करेगा अगर आपका ये result ultimately आ रहा है तो, तो यहां पर हमारा result के आएगा only first follow, okay, कभी कभी क्या होता है, मैं आपको एक्षी बिताना चाहूँगा, कि यहां पर जो ये greater नहीं दिया है, इसकी जगह पर ये symbol दियाता ह q is greater than or equals to z equals to i is greater than or equals to n, के बल इतना दिया है, और आपसे पूछाता है q is greater than n और q equal to n, तो देखो q से greater n लिखा हुए न, तो q से जब आप n तक जाओगे, तब आपको greater का symbol तो मिलेगा नहीं, greater equal, यहां पर equal, greater equal, तो ultimately symbol क्या रहा है, greater equal क्या रहा है, तो पहला आपका individually false हो जा यह बाला relation derived भी हो रहा है, तो ultimately हम कह सकते हैं, यहां पर हमारा either or बन जाता है, तो ऐसे questions पर exam में आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन यहां पर ultimately answer क्या आएगा, only first follows, क्योंकि यहां पर greater than का symbol मौझूद है, यह case बिल्कुल दूसरा था जो मैंने आपको example के तोर पर समझाया दोस्तो, inequality से related videos आप यहां पर भी देख सकते हैं, और video के description box में आपको latest clerk से related video मिलेंगी, जो 26 और 27 और आज के exam से related हैं, और इस logo पर click करके channel को subscribe करें, thank you friends, have a good day, और इस video को like करना ना बोले,